Dear Students, स्वागत आप से भी का हमारे YouTube चानल Study with Dular में तो बच्चों हम लोग आज Class 5 के Math Exercise 67 को Complete करेंगे Chapter 12 का है, Measurement of Time तो इसमें ये Chapter जो है, इसका Last Exercise है इसको हम लोग आज Complete कर लेंगे, ये Chapter भी Complete हो जागा Question को Solve करने से पहले हम लोग इसको सबसे पहले पढ़ेंगे और इसको समझेंगे, उसके बाद इसको Solve करेंगे Question No.1 में What Time Will Be? क्या समय होगा? तो कितना बज़े क्या समय होगा? यहाँ पर इस नमर में दिया हुआ है 2 hours, 50 minutes, after 9, 10 a.m. तो अभी जो है, 9 बज़ कर 10 मिनट हो रहा है, सुबा का टाइम है 9 बज़ कर 10 मिनट हो रहा है, और यहाँ पूछ रहा है कि 2 घंटे, 50 मिनट बाद, कितना समय होगा? तो इसमें हम अगर इसको Add कर देते हैं, तो कितना समय होगा, वह हमको मिल जागा तो यहाँ पर हम लोग Add करेंगे, यहाँ पर मैंने लिख कर रखा हुआ है तो इसको Add कर लेते हैं, यहाँ पर कितना हो गया? 50 और 10 60 हो गया, तो 60 यहाँ पर लिखाने जाता है, 60 जब आएगा तो 0 हो जाता है और इधर 1 बढ़ जाता है, तो यहाँ पर हम 0 लिख देते हैं, यह हो गया 0 और यहाँ पर 1 आगया तो बना गया अब यहाँ पे 10 हो गया और 2, 12 हो गया इसका मतलब है कि यह 12 बच जाएगा यहाँ पे 12 हो गया तो अब अम से चला सुबह से चला अगर 12 बच गया है इसका मतलब है कि 12 पी-म हो जाएगा 12 पी-म यह इसका अंसर हो जाएगा question number B में उसी तरह का दिया हुआ है तो है हम लोग इसको solve कर लेते हैं सबसे पहले पढ़ेंगे 5 hours, 15 minutes after 11.30 am यहाँ पे सुबह का सुबह का यहाँ पे बज़ रहा है 11.30, 11.30 मिनिट हो रहा है 5 घंटा 15 मिनिट 5 घंटा 15 मिनिट बाद कितना समय होगा अभी 11.30 हो रहा है तो 5 घंटा 15 मिनिट बाद तो उसमें add कर देंगे तो पता चल जाए कि 5 घंटा 15 मिनिट बाद कितना time होगा तो यहाँ पे हम लोग add कर देते हैं 30 और 15 हो गया तो 60 से ज़ादा होगा तब हम इधर ले जाएंगे तो यहाँ पे 60 से कम हो रहा है तो यहाँ 45 हो रहा है तो यह 45 और यहाँ पे 11 और 5 यह 16 हो गया 16, 16, 45 इसका मतलब है कि यह 24 hour clock जो होता है उसके अनुसार यह 16, 45 16, 45 का मतलब हो गया 4, 4, 45 यह PM में हो जाएगा PM यह इसका अंसर हो जाएगा और question number C question number C में क्या कह रहा है 4 hours, 40 minutes 4 hours, 40 minutes after 8, 40 PM तो 8, 40 PM इसका मतलब है कि यह 8, 40 PM का मतलब होता है 20, 40 hours और 4 hours, 20 मतलब यह 12 बज़े रात जो है उससे भी पार हो जाएगा तो उससे भी पार होने वाला है तो इसका हम लोग पहले क्या करेंगे 12 बज़े रात तक 24 बज़े तक 12 बज़े रात तक वो कितना समय इधर है तो उसके उधर कितना समय होगा तूसर नुसर से पता चले जागा हम लोग को सबसे पहले हम इधर होड़ा टाइम निकालेंगे जो 24 hour जो है यहां पर 20 हो गया और यहां पर 1 इधर चला गया 23, 23 में 20 चला गया तो 3 बची गया इसका मतलब है कि 3 hours 20 minutes 12 बज़े से पहले तक उतना हो गया और उसके बाद कितना अधिक जो जाएगा तो 4 hours 40 minutes है तो इतना इधर हो गया और इसमें अगर हम माइनस कर देते हैं तो हमको पता च तो 20, 40 में से 20 किया तो यहां 20 बच जाएगा और यहां पर 1 4 में से 1 तो 1 इसका मतलब है कि 1 20 am इसका मतलब है कि 1 बज़ कर 20 minute am रात के 1 बज़ कर 20 minute होगा तो यह इसका आंसर हो जाएगा question number 1 यहां पर complete हो जाता है question number 2 पर हम लोग आएंगे यह question number 2 और इसमें कह रहा है what time was मतलब क्या समय था तो इसमें माइनस करने के लिए आपके हम लोग को मिलेगा question number A में 2 hours 10 minutes before 12 10 pm मतलब 12 बचकर 10 minute हो रहा है और इससे 2 घंटा 10 minute पहले कितना टाइम हुआ था तो इसमें हम लोग माइनस कर देंगे जो समय हम लोग के पास है अभी जो present time है उसमें से 2 hours 10 minutes माइनस कर देंगे तो दो घंटा 10 minute पहले क्या समय हुआ था वो पता चल जागा तो यहां पर हो जागा 0 और यहां पर 12 में से 2 चला गया तो 10 10 तो यहां PM था तो PM से वो पीछे चला जागा तो AM में चेंज हो जाएगा तो 10 AM यह हो गया question number B question number B में 3 hours 30 minutes before 9 10 AM मतलब 9 बज़कर 10 minutes यह सुबह में time हो रहा है AM सुबह में time हो रहा है और उससे 3 गंटा 30 minutes 3 hours 30 minutes before उसके पहले तो इसमें से हम लोग माइनस कर देते हैं पता चल जागा कि कितना समय हो रहा है तो इसको माइनस करते हैं यहाँ पर 9 10 में से 3 hours 30 minutes तो यहाँ पर माइनस करने के लिए यह माइनस इसमें से नहीं होगा तो यहाँ से 1 hour लेते हैं यहाँ पर 60 और 10 यहाँ हो जागा 70 70 हो गया, अब यहां पे उसमें से 30 चला गया, तो यहां बच गया 40, यह 40 हो गया, और यहां पे 1 चला गया था, यहां पे बच गया 8, 8 में से 3, तो 5, 5 हो गया, यह AM में है, तो AM में ही रहेगा, यह 540 AM, यह इसका अंसर हो जाएगा, यह हो गया complete, question number C, 4 hours, 50 minutes, 4 hours, 50 minutes, 4 hours, 50 minutes, 4 hours, 50 minutes, before 24 hours, मतलब midnight, 12 बजए, midnight में, उससे, उससे 4 गंट, 50 minutes पहले, कितना टाइम होगा, तो कुछ निकरना है, simply इसको इससे मैनस कर देना है, इसका अंसर आ जाएगा, तो यहां पे 24 hours, इसमें से 4 hours, 50 minutes, जो है, मैनस कर देते हैं, तो यहां पे मैनस करते जाएगा, इसमें से 1 चला गया, 60, 60 में से 50, तो यहां पे 10 हो गया, और यहां पे 24, तो यहां पे 23 हो गया, 23 में 4 मैनस कर देते हैं, तो यहां पे बच जाएगा, 19, यह हो गया, 19, तो 19, 10, 24 hours, clock के नुसार, यह टाइम, 7, 10, 10, PM, PM में हो जाएगा, तो इसका मतलब है, कि 7, 7 बच कर 10 मिनिट, यह इसका आंसर हो गया, यहां पे यह कंप्रेट हो गया, question number D, D में क्या बतला रहा है, 8 hours, 20 minutes, 8 hours, 20 minutes हमको पीछे जाना, before, कितना टाइम हो रहा है, 6, 10, PM, 6 बच कर 10 मिनिट के, 8 गंटा, 20 मिनिट पहले कितना टाइम हो रहा था, तो इसको सबसे पहले, PM में है, मतलब साम का टाइम है, तो हम लोग पीछे जो है, 6 गंटा, 10 मिनिट पीछे जाते हैं, तो उसमें 12 बच जाएगा, तो 12 बच जाएगा, तो उसके 12 बच के बाद से कितना फिर टाइम बचता है, तो हम इसको जो है 8 hour 20 minutes से इसको माइनस कर लेते हैं ये पीछे चला जागा और जितना time बजता है वो 12 से फिर पीछे कर देंगे तो यहाँ पर कितना हो जागा 20 में से 10 तो 10 minute हो गया और यहाँ 8 में से 6 तो 2 मतलब इतना हम पीछे कर जाते हैं 6 hours 10 minute तो 12 बच जाएगा 12 बच जागा दिन का तो उससे हमको और इतना पीछे जाना हो तो यहाँ पर 12 hours लिखते रखा हुआ है तो इसमें से हम इसको माइनस कर देंगे तो कितना बज़ेगा उपता चल जागा इसमें इसको माइनस कर देते है 2 hours 2 hours और 10 minute इसको करते हैं इसको माइनस तो यहाँ से माइनस होने वाला नहीं है इसमें से एक लेते हैं तो यहाँ पे 60 हो गया 60 में से 10 तो यहाँ बच गया 50 और यहाँ पे 12 12 में से 7 चला गया था 11 हो गया 11 में से 2 11 में से 2 hours चला गया तो 9 hours हो गया इतना मतलब 9 बच कर 50 minute हो जाएगा तो यह 12 बज़े तक पीम और उससे पीछे चला गया तो एम में आ जाएगा यह एम यह हो गया यह इसका अंसर हो जाएगा यह कंप्रेट हो गया question number 3 को हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि यह what problem question है Jatin fell sick on March 12 12 मार्च को वो जो है बिमार पढ़ा Jatin he recovered from illness on April 9 9 अपरेल को ठीक हो गया how many days did he remain sick तो वो फिर कितने दिनों तक बिमार रहा तो इसको बनाने के लिए यहां पर ध्यान देना है कि मार्च जो है 12 मार्च को बिमार पढ़ा 12 मार्च को का तो टुएल तक आ गया मतलब 11 मार्च तक वो बिमार नहीं था तो इसमें 12 से लेकर आगे तक मतलब मर्च में से 11 बाच में से दिन बिमार रहा और अप्रेल में 9 अप्रेल को वो ठיק हो गया तो मतलब है कि 8 अप्रेल तक वो बिमार रहा तो इन दोनों मंत में जो जो दिन आते हैं उनको हम add कर देंगे तो पता चल जाए कि वो कितना दिन बिमार रहा तो फिर हम इसको solve करेंगे seek days बिमार रहने का दिन तो March में 11 बिमार नहीं था तो इसका मतलब है 31 days होता है March में 31 minus 11 तो इसमें से 11 minus कर देते हैं तो इसमें से कितना हो गया 31 में से 11 तो 20 20 days वो बिमार रहा उसके बाद 6 days on April तो 6 days on April तो April में 9 April को वह ठीक हो गया तो इसका मतलब है कि 8 days 8 April तक वो बिमार रहा 8 days इसको करेंगा हम लोग प्लस क्या होगा 28 days 28 days इसका मतलब है कि वो completely 28 days बिमार रहा तो ये answer हो जाएगा हो गया Question number 4 में हम लोग चलते हैं Question number 4 में सबसे पहले हम लोग इसको पढ़ेंगे और समझेंगे A school opened on 1st April एक school है जो 1st April को 1 April को खुलती है After the examination and परिछा के बाद Final exam होता है उसके बाद 1 April को खुलती है and close for summer vacation on 5th में और वो जो है summer vacation के लिए 5 में को बंद हो जाती है How long did the school remain open तो फिर school इस दर्मियान कितने दिनों तक खुली रही तो उससे तरह समझे लोग देखेंगे कि April में और मैं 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 कितना दिन खुला रहा पिर April में कितना दिन खुला रहा उसको made कर देंगे पता चल जाए कि इतना दिन तक इसको खुली रही तो solution इसको करते हैं हम लोग Days of school opened तो April में 1st April को तो open हो गया April में 30 days होता है इसका मतलब है कि पूरा April वो open रहा तो 30 days हो गया यहाँ पे 30 days 30 days और यहाँ पे 5th में को close हो गया फिर तो में को close हो गया इसका मतलब है कि 4th में तक वो चालू रहा तो days of school opened on में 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 4 days रहा तो 4 days क्या करेंगे इसको प्लस कर देंगे तो total school कितने दिन तक खुली रही तो यहाँ पे 34 34 days यह इसका अंसर हो जाएगा यह होगिया complete question number 5 इसको solve करेंगे I use left for Canada left for Canada on 3rd October Canada को वो छोड़ देता है मतलब वहाँ से बाहर निकल जाता है 3rd October को मतलब 3rd October को वो बाहर निकल जाता है and came back on 28th December 3rd October को निकलता है वो और 28th December को वो वापस रिटन आ जाता है how many days did he remain out of town तो फिर वो कितने दिनों तक साहर से बाहर रहा सबसे पहले हम लोग October में 3rd October को निकल जाता है इसका मतलब है कि 3rd October से ही लेना होगा तो दो दिन वो October में दो दिन यहां पे रहा और फिर 3rd October से वो बाहर चला गिया मतलब 2 दिन माइनस हो जागा तो 31 में 2 तो 29 days जो है वो बाहर रहा इसमें हो गया October नॉम्बर पुरा बाहर रहा और फिर December में 28th मतलब 27 December तक वो फिर बाहर में ही था 8th में आ गया तो 27 तक बाहर ही था इस तरह से एक-एक मंत का हम लोग इसको निकालेंगे फिर पता चलेगा तो इसको solve करते हैं तो October में वो 31 days में से 2 days वो Canada में था 31 माइनस 2 इसका मतलब है कि वो 29 days बाहर रहा 29 days बाहर रहा उसके बाद October number number completely वो number completely वो बाहर रहा तो number में 30 days होता है तो इसका मतलब है कि वो 30 days बाहर रहा उसके बाद December में 28th को वो आपस आ गया मतलब 27 December तक वो बाहर रहा तो days of out from town on December December equal to 27 27 यह days हो गया और यहां पे भी days हो जाएगा इसको करेंगे हम लोग 86 days वो completely सहर से बाहर रहा है यह हो गया complete यह इसका अंसर हो जाएगा कुरुना एक ओफिस में काम करती है और वहां से वो 25 डेज के लिए छुट्टी लेती है अगर उसकी छुट्टी जोए 18 जनवरी से चल रहा है तो फिर वो कब जुट्टी करेगी तो जनवरी में हम लोग पहले जनुवरी में कितना दिन होता है वो ले लेते हैं उसके बाद फरवरी में कितना दिन जाएगा यह पता करेंगे तो इसको solve करते हैं तो 31 जनुवरी में 31 days होता है तो इसमें से 17 days वो काम की तो फिर कितने दिन लीब उसको मिला इसको मैनस कर देंगे 14 तो 14 days उसको यहां पर लीब मिल गया जनुवरी में अब फरवरी में तो इसमें और कितना दिन इसमें लीब बचा कितना बची गया 11 हो गया 11 days 11 days उसका छुटी बचा हुआ है तो 11 days फरवरी में चला जाएगा 11 days फरवरी में चला जाएगा तो लीफिंग देज अधि फरवरी में लीविंग देज हो जाएगा 11 days तो 11 days 11 days परवरी तक ही होगा 11 फरवरी तक होगा इसका मतलब है कि वह 12th February को office में जोईन करेगी इसका अंसर हो जाएगा c ऐन इसका अंसर हो जाएगा, she joined the office on 12th February, ये इसका अंसर हो जाएगा, ये होगे complete, question number 6, अब question number 7, और ये last question है, इस exercise का और इस chapter का भी, तो अब हम लोग इसको solve कर लेते हैं, अब हम लोग आ चुके हैं, question number 7 पे, और ये last question है, कविता has two children, कविता का दो बच्चे हैं, her first child was born on 3rd July, उसका पहला बच्चा का जनम जो है, 3 July 2000, 3 July 2000, तो 3 July 2000 को पहले बच्चे का जनम हुआ है, second child was born after 2 years and 89 days, और दूसरा बच्चा जो है, उसका जनम, पहले बच्चे के जनम से 2 साल और 89 days बाद हुआ है, what is the date of birth of the second child, तो इसको solve करना हम लोगों को, तो वो जो दूसरा बच्चा जो है, उसका birthday कब होगा, किस तारिक को होगा, किस साल को होगा, इस तरह से पूछा जा रहा है, तो हम लोग इसको solve करते हैं, solution, सबसे पहले, पहला बच्चा का जो जनम है, इतना में है, तो दो साल उसमें add कर देते हैं, 2 years, तो add कर देते हैं, दो साल अगर इसमें हम जोड़ देते हैं, तो यह सेर्फ दो साल बढ़ जाएगा, और सब कुछ date month वही रहेगा, तो इसको हम लोग जोड़ देते हैं, यह y हो गया, तो y में 2000 हो गया, और यह month हो गया, month में July, मतलब 7 हो गया, और day, दिन, इसमें हो गया, days में 3, यह हो गया, तो इसमें हम जोड़ देते हैं, only 2, 2 years, years में सिर्फ जोड़ते हैं, 2, तो यहाँ 0 हो जाएगा, यहाँ 0 हो जाएगा, यहाँ पर plus हो जाएगा, तो इसको करेंगे plus, तो सब कुछ वही रहेगा, 3, 7, और यहाँ पर 2,002 हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, सिर्फ साल बदल गया, 2002 हो गया, तो उसन नुसार से हम लोग क्या पाते हैं, we get, 2 साल इसमें हम 8 कर देते हैं, तो we get 3rd July 2002, तो हम लोग यह date पाते हैं, लेकिन हमको अब और थोड़ा आगे बढ़ना है, कितना, 89 days हमारे पास है, तो आगे हम बढ़ते हैं, 89 days, यह हो गया, हमारे पास इतना है, सबसे पहले हम इसको जुलाई में लेंगे, तो जुलाई में, 3rd July को उसका बड़े है, तो 3rd July, जुलाई में कितने दिन बचा, days on July, days on July, days on July, equal to कितना हो जाएगा, 31 July में होता है, और 3rd July को जन्म होआ है, इसका मतलब है कि, इसमें 3 days जो है, minus हो जाएगा, 4 July से गिंती आएगा, तो यह हो गया, तो minus हो गया, तो 31 में 3 चल आगया, 28 days हो गया, 28 days, अब इसमें से 89 में से 28 days July में आ गया, और days on August, तो इसमें 31 days होता है, 31 days इसमें आ गया, और कितना दिन बचा हुआ है, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, तो सेप्टेमबर में, सेप्टेमबर में, सेप्टेमबर में days हो गया, 30, 30, days हो गया, इसको हम 8 कर लेते हैं, तो यहां पर आ जाता है, 8, 1, 9 हो गया, और यहां पर 6, 2, 8, 89 days यहां पर आ जा रहा है, है, last September, 30 September तक जाते हैं, तो वहां पर हमको 89 days, 89 days आगे बढ़ते हैं, तो वहां पर 30 September को मिलता है, तो 30 September मतलब हो जाएगा, यह, उसका birthday हो जाएगा, तो इसका मतलब है, date of birth, तो उसका date of birth क्या हो जाएगा, date of birth, of second child, दूसरे बच्चा का जनम दिन हो जाएगा, 30 September 2002, यह, इसका answer हो जाएगा, यहां पर complete हो गया, question number 7, और इसी के साथ exercise 67 और chapter 12 complete हो जा रहा है, अगर आप लोग को किसी तरह को कोई problem हो, तो आप comment कर सकते हैं, मैंने whatsapp नमर दिया हुआ है अपना, आप whatsapp कर सकते हैं, अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए helpful होता है, तो आप हमारे इस वीडियो को एक like जरूर कीजिए, और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, और next chapter को पढ़ने के लिए हम लोग next वीडियो में चलेंगे, आई हम लोग next वीडियो में चलते हैं,